indriyāṇāṁ hi charatāṁ यन्मनोऽनुविधीयते यदस्य हरति प्रज्ञां वायुर्नावमिवाम्भसि। जल में वायु जैसे नाव को हर लेता है, वैसी ही विषयों में विचरती हुई इंद्रियों के बीच में जिस इंद्रिय का अनुकरण मन करता है, वह एक ही इंद्रिय प्रज्ञा को हर लेती है। तस्माद्यस्य महाबाहो निगृहीतानि सर्वशः इंद्रियाणीन्द्रियार्थेभ्यः तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता। इसलिए हे महाबाहो, जिस पुरुष की इंद्रियाँ सब प्रकार इंद्रियों के विषयों के वश में की हुई होती हैं, उसकी बुद्धि स्थिर होती है। बुद्धि का दिवाला निकले और सुख रहे ना जिंदगी में, बुद्धि भ्रष्ट हो जाए, भावना भाव बनकर उड़ जाए। इसके मूल में इंद्रियों की भागम भाग रहती है। इंद्रियाँ भगाती हैं, विषयों की ओर भागती हैं, इच्छाओं की ओर भागती हैं और मन की शांति भंग हो जाती है। इच्छाओं के पीछे भागता हुआ मनुष्य अपने मन को भ्रमित करता है, दुखी कर देता है, अशांत हो जाता है। तो मूल बात यह है, इंद्रियों की मन की गुलामी कैसे छूटे। ये जो मन शरारती बालक है, ये कंट्रोल में नहीं आता। तो भगवान गीता में उपाय बताते हैं। उपाय है स्थित प्रज्ञता। जैसे नाव चलती है समुद्र में और समुद्र में तूफान आ जाए तो नाव डूब जाएगी। बिल्कुल ऐसे ही जब भीतर इच्छाओं की आंधी, कामनाओं की आंधी आती है तो हमारी भीतर की शांति की जो नाव है वो डूब जाती है। इच्छाओं के भंवर में मनुष्य फंसकर अपने अंदर की शांति को भंग कर देता है। हमने ही इंद्रियों को बल दिया। ज्ञानी क्या करता है? एक योगी, एक ज्ञानी अपनी इंद्रियों को वश में रखता है, कंट्रोल रखता है, इच्छाओं पर नियंत्रण रखता है। इंद्रियाँ हमारा कोऑपरेशन मांगती हैं, सहयोग मांगती हैं।
तो ज्ञानी इंद्रियों को सहयोग नहीं देता। यदि मन कर रहा है कुछ तीखा खाने का, परंतु पता है कि खाने से एसिडिटी होगी, तो हम यदि कॉपरेशन ना करें तो इंद्रियां उसको टच नहीं कर सकती, उस विषय को भोग नहीं सकती। तो ज्ञानी कंट्रोल रखता है अपने ऊपर। इंद्रियों पर जब हम वश रखते हैं, कोऑपरेट नहीं करते, वासनाओं को उनकी चीज़ें नहीं देते, इच्छाओं को उनकी चीज़ें नहीं देते हैं, तब हम अपने आप में स्थित होने लगते हैं। तो यहाँ कहा जा रहा है, भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं, तो अपने आप में ही प्रतिष्ठित हो जा, स्वयं में प्रतिष्ठित हो जा। तू स्वयं में प्रतिष्ठित हो जाएगा तो तू सब कुछ प्राप्त कर लेगा।